पाठ चौदह। Teetu Aur Robot. पाठ प्रवेश। विज्ञान ने बहुत उन्नति की है। वैज्ञानिकों ने रोबोट बनाकर हमारे अनेक काम आसान कर दिए हैं। लेकिन यह ध्यान रखना आवश्यक है कि रोबोट और मानव में कुछ मूलभूत अंतर हैं। रोबोट संवेदनहीन है और हम संवेदनशील हैं। हम संवेदनहीन न हो जाएँ, यह ध्यान रखना आवश्यक है। स्कूल के रिक्शे ने टीटू को दरवाजे पर छोड़ा। टीटू बैग लेकर दौड़ पड़ा। उसने कमरे में पहुँचते ही पुकारा,
माँ, कहाँ हैं आप?
मैं खाना परोस रही हूँ, यहीं आ जाओ टीटू। अंदर से आवाज़ आई। मेज पर विभिन्न प्रकार के व्यंजन रखे हुए थे। सामने टीवी चल रहा था। माँ पापा के चेहरों पर नई चमक थी। पापा आज कुछ ज़्यादा ही खुश नज़र आ रहे थे।
यह देखो, तुम्हारा नया दोस्त ट्रबो।
पापा द्वारा नाम लेते ही ट्रबो सामने आकर खड़ा हो गया।
जानते हो, यह तुम्हारा प्रिय खेल शतरंज भी खेल सकता है।
पापा ने बताया तो टीटू आश्चर्य से रोबोट को देखने लगा। उसने पुकारा,
ट्रबो, इधर आओ।
ट्रबो के सिर पर लगी लाल बत्ती जली बुझी और वह सामने आ खड़ा हुआ। टीटू खुशी से चिल्ला उठा।
देखिए माँ, देखिए पापा, ट्रबो मेरा आदेश मान रहा है।
टीटू को खुश देखकर माँ पापा को भी बहुत खुशी हुई। टीटू को गर्व था कि उसके पास ट्रबो है। उसने फ़ौरन अपनी टाई उतारकर ट्रबो को दी और कहा,
ट्रबो, इसे सामने वाली कील पर टांग दो।
ट्रबो ने टाई ली, वह मुड़ा और चलने लगा, पर कील उसकी पहुँच से दूर थी। उसने दो तीन बार प्रयास किया, पर असफल रहा। टीटू ने समझाया,
ट्रबो, पहले तुम उस मेज तक जाओ, फिर मेज पर चढ़ो और टाई कील पर टांग दो।
अब उसके लिए यह आसान हो गया था। उसने टाई टांग दी। टीटू खुशी से पापा से लिपट गया और चहकता हुआ बोला,
थैंक यू पापा।
इसी आनंद में कई दिन बीत गए। एक दिन जब टीटू स्कूल से लौटा तो उसके हाथ में चमचमाती शील्ड तथा प्रमाण पत्र था। वह अपनी खुशी अपने दोस्त ट्रबो से बांटना चाहता था। उसने झटपट एक सांस में कह डाला,
देखो, स्कूल प्रतियोगिता में मुझे प्रथम पुरस्कार मिला।
पर यह क्या? ट्रबो भाव शून्य खड़ा था। उसे उम्मीद थी कि वह कहेगा।
वाह दोस्त, तुमने तो कमाल कर दिया। पर उसकी लाल बत्ती जल बुझ रही थी। टीटू ने फिर से कहा,
ट्रबो देखो, मुझे यह प्रमाण पत्र मिला है।
ऐसा कहकर टीटू ने प्रमाण पत्र उसे पकड़ा दिया। ट्रबो अब भी वैसे ही चुपचाप खड़ा था। टीटू तो उससे बातें करता जा रहा था, पर उसे यह सच्चाई कहाँ पता थी कि यह मशीनी मानव हमारे सारे कार्य तो कर सकता है, लेकिन हर्ष, शोक, रोमांच आदि भाव नहीं प्रकट कर सकता। फिर वह टीटू की सफलता पर कैसे खुश हो सकता था? आज से एक सप्ताह पूर्व ट्रबो के आने से टीटू जितना खुश था, आज उससे भी अधिक उदास था। उसने माँ से कहा,
मुझे यह नहीं चाहिए, मैं अकेला रहूँगा, ले जाओ इसे यहाँ से।
वह रोए जा रहा था। टीटू टीटू, बेटा संभालो अपने आप को। माँ प्यार से सहला रही थी, पापा प्यार कर रहे थे, पर ट्रबो उसके आंसुओं को देखकर पिघल नहीं रहा था। उसके लोहे के चेहरे पर अब भी कोई भाव नहीं थे। वह कमरे के कोने में वैसे ही खड़ा था, भाव शून्य। माँ टीटू को रोता देख सोच रही थी, क्या हम भी रोबोट हो गए हैं जो इसे रोता देख रहे हैं? और उन्होंने टीटू को अपनी बाहों में समेट लिया।